हेलो गईस वन्स अगेन वेलकम टू माई यूटूब चैनल नॉलीज अंडर तो आज के वीडियो में हम लोग पी ब्लॉक एलिमेंट का एक और टॉपिक देखने वाले हैं जिसका नाम है कार्बन का संगत वैभार जिसे हम लोग कहते हैं एनमलस बिहेवियर आप कार्बन चैनल के जितने भी नोट्स हैं वो सारे का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल के रका हुआ है आप लोग इबर चेक जरूर करें तो चले श्टार्ट करतेगा इस आज का टॉपिक तो चले पिरियोडिक टेवल में हम लोग सबसे पहले कार्बन का पोजीशन देख लेते हैं दन उसके बाद हम लोग ये नोट्स भी देखेंगे पिरियोडिक टेवल में देख लेते हैं जैसा कि आपको पता ही है कि हमारा कार्बन फैमिली कम्प्लीट हो चुका है ज़स इससे पहले हम लोग ने कार्बन फैमिली के बारे में काफी कुछ चीज़े पढ़ा हुआ है जो कि आपका ग्रूप 14 के अंतर गताता है और हम ये देखते हैं कि इस कार्बन फैमिली का सबसे फर्स्ट ऐलिमेंट जो है वो कार्बन होता है जिसका अटॉमिक नमबर 6 होता है और ये जो कार्बन होता है अपने ग्रूप के बाकी ऐलिमेंट से कुछ अलग ही वेवहार दिखाते है इसके पीछे का रीजन क्या है वो सब आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे इसके वल कार्बन फैमिली की बात नहीं है चाहे बोरॉन फैमिली हो चाहे नाइट्रोजन फैमिली हो चाहे अक्सीजन फैमिली हो हर फैमिली का जो फर्स्ट मेंबर होता है उसका जो behavior होता है वो थोड़ा सा अलग ही होता है तो आखिर इसके पीछे क्या क्या कारण है कौन कौन से इनके behavior अलग है वो चलिए अब हम लोग notes में देख लेते हैं इता प्रते ग्रूप का first element अपने ग्रूप के अनिस दस्यों से भिन होता है इसके पीछे निम्न लिखित कारण हो सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं ऐसा कौन से reason है कि carbon जो है वो abnormal behavior दिखाते हैं तो सबसे पहला है छोटा आकार या जिसको हम लोग कहते है small size तो guys देखें जो carbon होता है उसका size काफी ज़दा छोटा होता है अपने group में तो इस वज़ए से भी उनके काफी सारे behavior अलग होते हैं वो हम लोग आगे देखेंगे तो पहला reason है आपका small size का होना उसके atom का size काफी ज़दा छोटा होता है हमको पता है कि जैसे से हम ग्रूप में उपर से नीचे क्योड जाते जाते हैं carbon का मतलब जो परमाडू का अकार है वो ग्रूप में धीरे धीरे बढ़ते जाता है इस वज़ए से जो carbon होता है वो अपने group का सबसे चोटा size में सबसे चोटा element होता है second number का है उच चिलड विदुता है जिसको हम लोग कहते है higher electronegativity जो carbon के electronegativity होती है वो काफी जादा होती है third number का reason है d-orbital की अनुपस्थिति अगर आप लोगों ने इसके electronic configuration को देखा होगा तो वहाँ पर d-orbital नहीं होते हैं जो carbon होते है उनमें d-orbital की अनुपस्थिति होती है इस वज़ए से भी ये abnormal behavior दिखाते है अब चली हम लोग एक एक करके देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से इनके behavior है जो की असंगत है तो carbon group के अन्य member से निम्ण प्रकार से भिन्न होता है सबसे पहला देखिए carbon चार single bond बनाते है d-orbital की अनुपस्थिति के कारण और अधिक bond नहीं बना सकते इसलिए संकुल योगिक नहीं बनाते है अब देखिए जहां भी आप लोगों ने चाहे methane की बात हो, ethane की बात हो हमेशा देखना जो carbon होते हैं वो चार bond बनाते हैं चार single bond बनाते हैं क्योंकि उसमें d-orbital presence नहीं होता है इस वज़े से वो और ज्यादा bond नहीं बना सकते हैं केवल वो चार bond ही बना सकते हैं इस वज़े से वो complex compound नहीं बनाते हैं संकुल योगिक मैंने आप लोगों को याद कीजिए अज ब्लोक में बताया था तो उसमें काफी सारे bond बनाने पड़ते हैं कारवन संकुल योगिक बनाता है इस वज़े से कारवन ज्यादा तर संकुल योगिक नहीं बनाते हैं इसका कारण ये है कि जो कारवन होते हैं उसमें D-orbital की अनुपस्थिती होती है तो सबसे पहला तो ये है कि वो संकुल योगिक नहीं बनाते हैं सेकेंड नमबर का आप लोग देखें behavior यह इस group का सबसे अधिक रणविधूती element होता है, मतलब इसकी जो electronegativity होती है, वो काफी जादा होती है, आप यहाँ पर देख सकते हो, कारवन की जो electronegativity होती है, वो 2.5 होती है, something यह fluorine, chlorine के बीच का electronegativity है, तो बहुत ही जादा electronegativity इसकी होती है, इस वज़ा से भी यह अलग behavior तो दिखाते ही है, और सबसे main reason यही है, कि इसकी electronegativity जो है, वो काफी जदा अधिक होने के कारण, बाकी जो group के member है, उनका electronegativity इतना जादा नहीं होता, जितना कारवन का होता है, तो यह भी प्रकार का एक अलग behavior है, कारवन का अब चले थार्ड नमबर के देख लेते हैं, कारवन की आयनिक और सहसे यूज़क त्रिज्याय सबसे कम होती है, मतलब इसकी अगर हम लोग आयनिक और कोवालेंट रेडिक की बात करें, अब देखें का इस त्रिज्याय तो कम होगी, क्योंकि इसका size जो है, वो सबसे छोट होता है, तो इसका जो रेडियस है वो तो छोटा ही होगा, चौधे नमबर के इस अलिमेंट की आयन अनूर्जा सबसे अधिक होती है, मतलब इसकी जो आयोराई जैसे अनेज़क और सबसे जादा होती, रीजन क्या है, क्योंकि इसके अलिमेंट का साइज काफी जो चोटा हो उतना ही हमको उसे एनरजी देना पड़ेगा, तो सवाईक सी बात है, अगर हम लोग जादा एनरजी देंगे, तो आयन अनूर्जा क्या हो जाएगा, आपका बढ़ जाएगा, इस वज़ए से कार्बन का जो आयोना जैसन एनरजी होता है, वो सबसे जादा होता है, जबकि शट्वा नमबर का देखे, कार्बन में सहसयोजी योगिक बनाने की प्रवित्ती अधिकताम होती है, यह जो होते हैं, वो सहसयोजी क्योगिक काफी जादा बनाते हैं, शट्वा नमबर का देखे, कार्बन में बहु बंद बनाने की प्रवित्ती अधिकताम होती है, मतलब क तो यह कार्बन एदिकतर जो भी अन्य एटम होते हैं उनके साथ मल्टीपल बोन्ड मनाते हैं जैसे कि C ट्रिपल बोन्ड C C double bond O C triple bond N मतलब यह जो होते हो मल्टीपल बोन्ड मनाते हैं साथ वे नम्बर के देखें carbon sring elas बनाने की प्रवित्वी सेज्ब रखते हैं मतलब carbon chain आप लोग देखें के काफी सारי compound होते हैं बहुस सारjach carbon chain वाले compound होते हैं तो यह जो होते हैं carbon एक दूसरे किसा Republicans स्रिंखला बनाते हैं तो यहां पर देखिए कार्बन स्रिंखला मतलब कार्बन चैन बनानी की विसेश प्रवित्ती रखते हैं इसलिए यह लंबी स्रिंखला वाले बहुत से कंपाउंड बनाते हैं बहुत सारे ऐसे कंपाउंड है जिसमें हमको कार्बन की लंबी चैन देखन और CO2 carbon dioxide बनाता है जब कि बाखी तत्व ठोस oxide बनाते हैं याद कीजिए मैंने आप लोगों को carbon family में जब इसके chemical properties बता रहे थी उस वक्त मैं आप लोगों को बताई थी कि जो SiO2 होता है जो silicon dioxide होता है वो ठोस होते है जब कि carbon dioxide gas होते है तो इनकी ने देखा carbon क्यों इतना अलग behavior दिखाते है और बहुत सारे ऐसे reason है जिसकी वज़े से carbon जो है वो अपने group में अलग behavior दिखाते है ये तो हुआ complete हमारा carbon का असंगत विभाज जिसे हम लोग कहते है anomalous behavior of carbon तो I hope you guys आज का वीडियो भी आप जोगिली helpful रहा होगा and thank you so much for watching